Welcome back दोस्तों, क्या हाल है आप सबका? मैं उम्मीद करता हूं कि यार आप सब खैरियत से होंगे। तो kalki 2898 AD ने ऑफिशियली मेरा भाई जवान की lifetime box office collection को भी बीट कर दिया है। कल तक भाई kalki ने इंडिया की जो नेट कलेक्शन थी जवान की 640 करोड़ उसको क्रॉस किया था, यानी कि कल डे 41 में, और आज डे 42 में भाई साहब जो लाइफ टाइम कलेक्शन थी जवान की उसको भी बीट कर दिया है। क्यों, किस तरह, कैसे, कितना हुआ, मैं आपको सब कुछ बताने वाला हूं। बट बताने से पहले वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को भी सब्सक्राइब कर लो ताकि गाइस ऐसी अपडेटेड वीडियोस आपको जल्दी से जल्दी देखने को मिले। सो, सबसे पहले तो मैं आपको बताता चलूं, परसों डे 40 था, मंडे था, ऑफिशियल कलेक्शन आई 50 लाख। और कल भाई साहब सॉरी ट्यूसडे था, वर्किंग डे का सेकंड डे था, सिक्स्थ ट्यूसडे था और ओवरऑल डे 41 था। तेलुगु से कमाया 20 लाख, तमिल से 1 लाख, कन्नड़ा से भी 1 लाख, मलयालम से भी 1 लाख, हिंदी बेल्ट से आया 25 लाख और टोटल हो गया 48 लाख रुपए, 48 लाख रुपीस। मंडे वाले दिन 50 लाख एंड उससे अगले दिन ट्यूसडे को 48 लाख। आप यहां से आइडिया लगाओ कि ये फिल्म सिक्स्थ वीक पे घूम रही है मेरा भाई, नॉट फर्स्ट वीक या सेकंड या थर्ड। थर्ड वीक पर भी गाइज ऐसा फिल्म ऐसा मोमेंटम गेन नहीं कर पाती। यानी कि आप डिप देखो, अगर मैं आपको गाइज डिप बताऊं, आप डिप देखिएगा, डिप देकर आप ना एक बार शॉक्ड हो जाएंगे, क्योंकि भाई साहब डे 41 है। डे 41 का गाइज अगर मैं आपको डिप बताऊं, just minus four percent, just minus, this is unbelievable. होता क्या है, जब फिल्म सिक्स्थ वीक पे पहुंचती है तो अगर भाई kalki ने कमाया था मंडे पे 50 लाख, तो ट्यूसडे पर ये कमाती 35 से 40 लाख, लेकिन आया कितना 48 लाख, जस्ट 2 लाख का भाई साहब drop. This will be huge. तो इसी के साथ according to trade, according to trade not makers, according to trade ये फिल्म नेट कलेक्शन कर चुकी है 640.63 करोड़ और जवान की इंडिया से नेट कलेक्शन थी 640.15 करोड़ रुपए। यस मेरा भाई, अब गाइस बात यहीं तक रहती तो ठीक था। मैं आपको बताता चलूं, सुबह सुबह जो गाइस मेरे पीआर टीम के दोस्त हैं उन्होंने भी और बाकी जो सारे सोर्सेस थे जो prabhas के ऑफिशियल पेजेस है, सब ने कंफर्म कर दिया, टीम की तरफ से उनको मैसेजेस आगे कि भाई kalki की जो लाइफ टाइम यानी कि अभी तक डे 41 तक, कल ट्यूसडे तक world wide box office collection हो चुकी है, वो है भाई 1161 करोड़ रुपए, 1161। और जवान की थी 1160 करोड़, जो लाइफ टाइम कलेक्शन थी वो 1160 करोड़ थी। एंड kalki ने अपने डे 41 तक ही भाई साहब वो सारे के सारे रिकॉर्ड्स को बीट कर दिया। और बीट करने के बाद अब भाई साहब जो kalki है ओवरऑल अगर देखा जाए तो वो थर्ड नंबर पर आती है।
थर्ड नंबर या फोर्थ नंबर पर। नंबर वन पर बाहुबली टू है, उसके बाद triple R, K G F chapter two and then आती है मेरा भाई kalki. और अगर सिर्फ तेलुगु इंडस्ट्री की बात करो तो ये थर्ड नंबर पर आती है। और अगर सिर्फ तेलुगु इंडस्ट्री की बात करो तो प्रभार Prabhas is the only Telugu star जिन्होंने भाई साहब दो एक हजार करोड़ प्लस फिल्म कर ली है तेलुगु इंडस्ट्री के अंदर। इधर बॉलीवुड में शाहरुख खान है और उधर साउथ में भाई साहब prabhas है, इज द ओनली स्टार. इतना नहीं गाइज, अगर मैं आ जाऊं आज पे, यानी कि भाई साहब आज है इस फिल्म का डे 42, तो आज अभी गाइज जब ये मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूं तो ऑलमोस्ट मेरा भाई पांच बजने वाले हैं और अभी तक ये फिल्म 25 लाख रुपए की नेट कलेक्शन कर चुकी है। मतलब अगर मंडे पर 50 लाख आया, ट्यूसडे पर अगर आया 48 लाख, तो अगर मैं आज वेडनेसडे पर कम से कम भी लेकर चलूं तो मुझे उम्मीद है कि 40 लाख प्लस आने वाला है। अब देखो आप लोग भी बोलेंगे कि क्या 40 लाख ये वो, गाइस देखो डे 42 की बात हो रही है तो डे 42 पर भी इतनी कलेक्शन। और मैं आपको क्या कहता होता हूं कि वेडनेसडे वर्किंग डे में मोस्ट डेंजरस वर्किंग डे होता है। दो वर्किंग डे से पहले आते हैं, दो बाद में आते हैं, ये मिड में होता है, तो इस इस वर्किंग डे पर Box Office Collection का डिप डिप में आना डन होता है। लेकिन फिर भी अगर ये 40 लाख कमा रही है तो दिस इज गुड. 40 लाख मतलब कि 50 से 55 लाख ग्रॉस बनती है। और याद रखो एक बात मेरा भाई, ये जो नंबर्स है ना ये अकॉर्डिंग टू ट्रेड है। और मैंने कल भी बताया था कि इस टाइम kalki की Box Office Collection 3 से 4 सोर्सेज बता रहे हैं, एक खुद मेकर्स, दूसरा हमारे तारन आदर्श, तीसरा साउथ के सोर्सेज, फोर्थ नंबर पर आता है सेकनल जो कि सबसे कम बता रहे हैं। नंबर वन पे मेकर सबसे ज्यादा बता रहे हैं, उसके बाद तारन आदर्श सबसे ज्यादा बता रहे हैं, उसके बाद साउथ के सुपरस्टार हैं एंड लास्ट में सेकनल। मतलब कि ये थ्री डी चार्जेस को इंक्लूड करके बता ही नहीं रहे। तो थ्री डी चार्जेस के बगैर अगर ये फिल्म भाई साहब जवान की life time India net collection को बीट कर सकती है 640.65 करोड़, तो भाई अगर थ्री डी चार्जेस ऐड हो जाए तो ये कितना ऊपर चली जाएगी। कमाल धमाल बवाल। और इस फिल्म को रिस्पॉन्स मिला है। देखो मुझे अच्छी बात गाइज ये लगती है ना, मेकर्स अभी भी आकर जो चीज होती है वो बताते हैं। जैसे कल डे 41 में kalki के बुक माई शो के ऊपर 9000 टिकट सोल्ड आउट किए और इतना होने के बाद kalki सेकंड नंबर पर आई, यानी कि इससे पहले डे 41 पर जिस फिल्म के सबसे ज्यादा टिकट सोल्ड आउट हुए हैं वो है जवान, लगभग 11000। नंबर टू पर kalki है, नंबर थर्ड पर गदर टू है जिसके आई थिंक सो 6000 या 7000 समथिंग है। तो अगर ऐसा होता तो kalki के मेकर्स कुछ भी बोलते कि नहीं हमारी फिल्म नंबर वन पर है ये वो। सबको अब आकर आइडिया हो गया है कि फिल्म में पोटेंशियल था और फिल्म ने पोटेंशियल के अकॉर्डिंग एक बहुत अच्छी Box Office Collection की है और वो नंबर्स आपके सामने है कि इसने अब जवान की लाइफ टाइम यानी कि 1160 करोड़ का भी रिकॉर्ड बीट कर दिया है ओनली डे 41 के अंदर। और रोजाना आपको पता है कि अगर एक करोड़ नहीं आ रहा तो उसके आसपास आ रहा है 80 लाख पिचासी लाख। तो मतलब कि कहने का यह है कि अब आप लोग मुझे बताओ क्या लगता है क्या ये फिल्म 1200 करोड़ कर सकती है? अगर मैं अपना पर्सनली बताऊं तो मुझे नहीं लगता। मैं अभी भी स्टिल वहीं पे स्टक हूं। मुझे लगता है 1175 टू 1180 करोड़। देखो अगर ये एक एक करोड़ भी रोजाना करती है तो मुझे उम्मीद है कि 15 अगस्त तक ये ऐसा ही चलेगा। 15 अगस्त के बाद ये फिल्म इतनी डाउन होगी कि आप सोच भी नहीं सकते। 15 अगस्त के बाद हम मानेंगे कि ये फिल्म रोजाना वर्ल्ड वाइड ग्रॉस 40 से 50 लाख कमाएगी, जहां पे अभी ये नेट कलेक्शन सिर्फ इंडिया से कर रही है। यस, फिर ये वर्ल्ड वाइड करेगी, क्योंकि तब तो भाई साहब वेदा है, स्त्री टू है, खेल खेल में, थंगलान, डबल स्मार्ट, शंकर समाट जो भी है, और भी गाइस मल्टीपल मूवीज है, तो उनको शोज तो kalki तो भाई बहुत पुरानी हो जाएगी तब तक। तो मुझे लगता है फिर जो इसकी ओटीटी रिलीज डेट बताई गई है ट्वेंटी थर्ड ऑफ अगस्त, वो हंड्रेड परसेंट ट्रू हो जाएगी। तो अब आप लोग मुझे बताओ क्या लगता है 1175 करोड़ या 1200 करोड़? मुझे लगता है 1175। कमेंट सेक्शन के अंदर जरूर बताइएगा। तो वीडियो पसंद है वीडियो को लाइक करो, चैनल को भी सब्सक्राइब करके जानो और अगली आने वाली वीडियो। Thanks for watching.
तो इसमें तीन घंटे एक सेकंड भी मुझे बोर नहीं किए, सिवाय और दिशा पटनी के साथ में एक सॉन्ग आता है वो थोड़ा सा लगा, बाकी तीन घंटे बिल्कुल बोर नहीं हुआ। एक एक सीन पे इतनी मेहनत की गई है, आप चाहे वीएफएक्स देख लो, चाहे जो प्रॉप्स, जो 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 चीज़ें डिटेलिंग पे बारीकी से बारीकी उन्होंने मेहनत की है वो सारी दिखती है यार।
कितने लोगों का कैमियो था, विजय देवरकोंडा, राम गोपाल वर्मा, एस एस राजामौली, फिर भी कंटेंट बहुत ही वीक है, हम कनेक्ट नहीं कर पाए बिल्कुल।
मैं तो अभी उस ऑरा में हूँ कि मुझे जो फिल्म अच्छी लगी और मैंने खुद को स्क्रीन पे देखा, अमित जी के साथ स्क्रीन पे मैं शेयर कर रहा हूँ, कमल जी के साथ मैं काम कर रहा हूँ, deepika जी, prabhas, ओहो हो क्या बात है।
दिशा पाटनी का रोल बीच में से गायब हो जाता है यार, वो ना उनको कत्ल करते हुए दिखाया कि bhairava फिर एंग्री हो जाता है, जो कॉमिक था स्टार्टिंग में, बाद में उसकी गर्लफ्रेंड को मार देते, तो वो थोड़ा सा वो एकदम से अब पता नहीं क्या उसमें क्या उनको कैद करके रखा है, जो भी वो शायद सेकंड पार्ट में हो सकता है रिवील हो।
जिस उम्मीद के साथ मैं गया था उस उम्मीद से अनुरूप नहीं उतर पाई। स्क्रिप्ट स्क्रीन प्ले में बहुत सारी खामियां हैं, फाइट के सीक्वेंसेस बहुत ज़्यादा है, मज़ा नहीं आया।
किसी को कोई कहीं ना कहीं से कोई ऐसा, ऐसी चीज़ नहीं होती है।